Hi guys, this is my YouTube channel Bake Smile और आपका हमारी यूट्यूब चैनल बेक SMILE में स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आज हम अपना दूसरा वीडियो लेकर आए हैं, यानी कि बीएड सेकंड ईयर का सबसे पहला क्वेश्चन, फर्स्ट पेपर का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में हम सबसे पहला क्वेश्चन लेके आए हैं, यूजीसी के अध्यक्ष। यूजीसी के अध्यक्ष कौन हैं? तो हम सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है दोस्तों, यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? तो जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा जगदीश कुमार यूजीसी के अध्यक्ष हैं। कौन है अध्यक्ष? जगदीश कुमार यूजीसी के अध्यक्ष हैं। जी हाँ दोस्तों, यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? यूजीसी के अध्यक्ष हैं जगदीश कुमार यूजीसी के अध्यक्ष हैं। जी हाँ दोस्तों, कौन है यूजीसी के अध्यक्ष? तो जगदीश कुमार यूजीसी के अध्यक्ष हैं। दूसरा क्वेश्चन हम लेकर आए हैं, स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय क्या होता है? तो स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय क्या होता है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। संप्रत्यय का सबसे अच्छा अर्थ क्या होता है? तो स्वास्थ्य शिक्षा का दृढ़ विश्वास। संप्रत्यय का क्या अर्थ होता है? दृढ़ विश्वास, यानी कि यदि स्वास्थ्य शिक्षा हम लेते हैं तो उसमें हमको दृढ़ विश्वास होना चाहिए। किसी भी एजुकेशन में हमको दृढ़ विश्वास यदि नहीं होता है तो एजुकेशन एजुकेशन सही नहीं होता है। इसका मतलब किसी भी चीज़ को लेने से पहले हमें उसमें दृढ़ विश्वास होना चाहिए। तो एजुकेशनल शिक्षा लेने के लिए हमारा क्या होना चाहिए? संप्रत्यय यानी दृढ़ विश्वास होना चाहिए। तो इसके बारे में हम जानेंगे। स्वास्थ्य शिक्षा ऐसा साधन है, स्वास्थ्य शिक्षा को एक साधन बताया गया है, अर्थात स्वास्थ्य शिक्षा एक साधन है जिसमें कुछ विशेष योग्य, विशेष, विशेष का मतलब क्या होता है? विशिष्ट या विशेष योग्य एवं शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से, विशेष योग्य एवं शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से जनता को स्वास्थ्य संबंधित ज्ञान तथा औपसर्गिक एवं विशिष्ट व्याधियों से बचने के उपायों का प्रसार किया जा सकता है। एक बार फिर हम दोहराएंगे दोस्तों कि शिक्षा यानी स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय क्या होता है। तो स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय दोस्तों, स्वास्थ्य शिक्षा ऐसा साधन है, क्या है? एक ऐसा साधन है जिसमें कुछ विशेष योग्य एवं शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से जनता को स्वास्थ्य संबंधित ज्ञान तथा औपसर्गिक एवं विशिष्ट व्याधियों से बचने के उपायों का प्रसार किया जा सकता है।
अर्थात स्वास्थ्य शिक्षा एक ऐसा साधन होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि ज्ञानयुक्त व्यक्तियों को, अर्थात ऐसे व्यक्ति जो पढ़े लिखे हों, अज्ञानी ना हो, ऐसे व्यक्ति जो पढ़े लिखे हों, शिक्षित व्यक्ति हों, इनकी सहायता से हम क्या करते हैं, जनता को स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञान तथा औपसर्गिक एवं विशिष्ट व्याधियों से बचने का उपायों का प्रसार करते हैं। अर्थात किसी भी रोगों से बचने के लिए, किसी भी रोग से बचने के लिए हम एक ऐसे शिक्षित व्यक्तियों का संगठन बनाते हैं कि वो व्यक्ति क्या करता है, गांव-गांव, समाज-समाज जा करके लोगों को, अशिक्षित लोगों को ये बताता है कि किसी भी रोग से बचने के उपाय क्या होने चाहिए और किसी भी संक्रामक रोगों से बचने का क्या उपाय होना चाहिए, कौन सी मेडिसिन यूज की जाती हैं, हमको सतर्कता के अनुसार कैसे रहना है। तो संप्रत्यय यानी दृढ़ विश्वास, औपसर्गिक का मतलब होता है इन्फेक्शनस डिजीज, अर्थात इन्फेक्शनस डिजीज से बचने के उपायों को भी हम आ, साधन में लेते हैं, या इन्फेक्शनस डिजीज या औपसर्गिक रोगों से बचने के उपायों को हम लोगों को समझाते हैं। किसकी सहायता से? तो वो सहायता होगी शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से। तो हमको क्या करना होता है कि एक ग्रुप बनाना होता है शिक्षित व्यक्तियों का, जिसमें गांव-गांव लोगों तक पहुंच करके स्वास्थ्य से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित, स्वास्थ्य शिक्षा से संबंधित लोगों को हम जानकारी प्रदान करते हैं। तो इसका स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय यही है कि हम लोग क्या करते हैं, अशिक्षित हुए व्यक्तियों को क्या करते हैं, व्याधियों यानी रोगों से, पीड़ा से, विशिष्ट विशेष प्रकार के रोग से, पीड़ा से, औपसर्गिक का मतलब क्या हो जाता है, इन्फेक्शनस डिजीज, अर्थात इन्फेक्शनस डिजीज से और स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञान, स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञान इन्फेक्शनस डिजीज से और उससे होने वाले पीड़ा या रोगों से बचने के उपायों का हम लोग प्रसार करते हैं। तो इसी को हम कहते हैं स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय। अर्थात स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय क्या होता है? स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय वह साधन होता है जिसमें हम शिक्षित व्यक्तियों के एक समूह को तैयार करते हैं और वह समूह लोगों तक पहुंच करके किसी भी रोग यानी इन्फेक्शनस डिजीज के बारे में तथा उससे होने वाले पीड़ा व रोग के बारे में तथा इन्फेक्शनल डिजीज के अलावा उसकी जानकारियों को जो लोगों तक बताते हैं वो होता है स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय। <clears throat> तो बेहतर होगा कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा दोस्तों। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या हो सकता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा IGNOU, I G N O U. IGNOU का full name, what is the full name of IGNOU? IGNOU का फुल नेम होता है Indira Gandhi national open university. IGNOU का फुल फॉर्म क्या है? Indira Gandhi national Open University. Indira Gandhi National Open University इग्नू का फुल फॉर्म हो जाता है। एक बार फिर से इसको दोहराते हैं। सबसे पहले यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? तो यूजीसी के अध्यक्ष दोस्तों जगदीश कुमार। दूसरा होता है हमारा क्वेश्चन आता है कि स्वास्थ्य शिक्षा का संप्रत्यय क्या होता है? संप्रत्यय क्या का क्या अर्थ होता है? दृढ़ विश्वास, यानी आखिर हम ऐसे क्या दृढ़ विश्वास करें कि हमको किसी भी स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी, किसी भी स्वास्थ्य से संबंधित रोगों एवं इन्फेक्शनस रोगों तथा उनसे व्याधियों के पीड़ा पे हमें निदान मिल सके। ऐसी जानकारियों के लिए हम लोग क्या करते हैं, किसी एक ऐसे व्यक्ति को चुनते हैं जो क्या हो, पढ़ा लिखा हो, शिक्षित व्यक्ति हो। किससे शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से क्या करते हैं, जनता को स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञान प्रदान करते हैं तथा किसी भी रोग से बचने के उपायों के साधन को हम बताते हैं। किसी भी प्रकार के व्याधियों यानी रोगों से पीड़ा को भी हम दर्शाते हैं। अर्थात इसको अगर हम पूरा पढ़ के बताएं तो स्वास्थ्य शिक्षा ऐसा साधन है जिसमें कुछ विशेष योग्य एवं शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से, स्वास्थ्य शिक्षा एक ऐसा साधन है जिसमें कुछ विशेष योग्य एवं शिक्षित व्यक्तियों की सहायता से जनता को स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञान, जनता को स्वास्थ्य से संबंधित ज्ञान औपसर्गिक एवं विशिष्ट। औपसर्गिक का मतलब क्या होता है? औपसर्गिक का मतलब होता है इन्फेक्शनस, इन्फेक्शनस डिजीज और विशिष्ट जो विशेष डिजीज होते हैं, बड़े प्रकार के डिजीज के व्याधियों के होने वाले रोगों से, पीड़ों से बचने के उपायों का प्रसार करते हैं। सीधा सीधा कहें तो दोस्तों, शिक्षा का संप्रत्यय वह एक साधन होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एक शिक्षित व्यक्तियों को समूह को लेते हैं और उस समूह के द्वारा जनता तक जा करके, जनता तक जा करके स्वास्थ्य से संबंधित जानकारियों को प्रदान करते हैं तथा इन्फेक्शनस डिजीज के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं एवं विशेष प्रकार के रोगों के भी बारे में जानकारी प्रदान करते हैं तथा व्याधियों यानी पीड़ा से होने वाले दर्दों से निवारण के बारे में हम लोग जानकारी प्रदान करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है इग्नू का फुल फॉर्म, तो Indira Gandhi National Open University, Indira Gandhi National Open University. तो आज हम तीन क्वेश्चन कवर किए हैं। जी हाँ दोस्तों, ये 2021 में पूछे गए थे बीएड सेकंड ईयर में। होप यू आप सबको समझ में आ गया होगा। Thank you and have nice day दोस्तों।